न्यूजिलेंड महिला क्रिकेट टीम की बल्लेबास एमी सात्रवेट की रिकॉर्ड एक सो दो रनों की पारी की बदौलत कीवी टीम ने आस्ट्रेलिया को पहले वंडे मुकाबले में पांच विकेट से हरा दिया इडिन पार्क ओवल मैदान पर खेले गए इस मुकाबले में आस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने पहले बल्लेबासी करते हुए बैथ मुवी द्वारा 123 गेंदों में खेली गए 100 रनों की पारी के दम पर 48.4 ओवरों में सभी विकेट गवा कर न्यूजिलेंड के सामने जीत के लिए 276 रनों का चनौती पोन लक्ष रखा जिसके जवाब में न्यूजिलेंड की टीम ने 49.1 ओवर में पांच विकेट नुकसान पर लक्ष हासल कर दिया न्यूजिलेंड की बल्लेबास एमी सातरवेट की वंडे मैचों में ये लगातार चौथी शतिकिये पारी थी सातरवेट ऐसा करने वाली दुनिया की एक लौती महिला क्रिकेटर बन गई हैं एमी सातरवेट ने इससे पहले पाकिस्तान के खिलाफ 137 और 115 रनों की दो नाबाग पारियों के अलावा 123 रन की पारी खेली थी महिला क्रिकेट के इतिहास में अब तक जिल केनारे, डेब शतक लगाने का रिकॉर्ड अब तक सिर्फ पुरुषों के नाम था, ये एमी के वंडे करियर का छटा शतक था, श्री लंका के दिग्जब बल्लिबास कुमार संकारा के बाद वे पहली क्रिकेटर हैं, जिनके नाम अब वंडे में लगातार चार शतक लगाने का दूसरा शतक लगाये था, उस्रेलिया के खिलाफ संकारा ने 104 रनों की पारी खेली थी और वंडे क्रिकेट में ये उनका लगातार तीसरा शतक था, संकारा ने स्कॉटलेंड के खिलाफ 124 रनों की पारी खेली थी और ये वंडे क्रिकेट में उनकी लगातार चौथी शतक पारी थी इसके साथ ही वंडे क्रिकेट इतिहास में संकारा ऐसा करने वाले पहले क्रिकेटर बन गए NMF News के रिपोर्ट